कि आ ओके आज का लेक्ष्ण स्टार्ट करते हैं तो कल हम लोगे देखा लिए दाट को इसकर सिखा है कि आे तक हम लोगने कल सिखा था आज हमtt लोग श 녹्रेंग करेंगे यहां पे रहां पे स्ट्रेश्ट लाइन कंड़क्टर्स तो इसका यूज अगर आप यहां पर कुछ भी एक आपजेक्ट रह करते हो इसका मैं आप आउटलाइन थोड़ा कम रखती हूँ वैंने यह अबजेक्ट को तो ड्रॉप किया है इसको कलर फिल करते हैं इसका डूब्लीकेट लिया वने और यहां पर मैंन लेती ऊच्छेट लाइन कंडेट तो यह अगर आपको एक स्ट्रेट लाइन दीखाना रहेगा मतलब आप वे से दिखाते हैं अभी अटमाटेक्ली थिक्नेस क्यों आ रहा है क्योंकि ना मनियार्च फैन्टूल मेंसे इसका थिक्नेस को अल्रेड़ी जादा तो इसके लिए हूँ ऐसे थीखने सा रहे है वान रखने को मतलब वो कम आएगा मैं कुछ भी द्रॉ करूंगी तो उतना जादा थीखने से नहीं दिखे का लोगा तो मैंने यह पर स्ट्रेट लाइन दिखाया है फिर आप दूसरा अब्जिक यह पर द्रॉ करके दिखा सकते ह तो इसमें एक अरो डल के मितलब कुछ भी पर्टिकुलर अब्जिक रहेगा उसको आपको दिखाना रहेगा से स्ट्रेट लाइन में ऐसा क्रॉस में दिखाना रहेगा तो आप यह पर इसे राइट अंगल में दिखाना रहेगा तो आप यह पर फर्स पॉंट ले दिया आप यह लाइन में डिडेट करती हूँ चाहिए तो और इसके नीचे और एक अबजेक्ट ड्राउ कर लेती हूँ इसके अंदर आपको टेक्स डानना रहेगा तो ऐसे आपको कुछ अबजेक्ट डिखाना रहेगा पर्टिकुलर तो ऐसे आप राइट अंगल कंडेक्टर या पर स्ट्रेट लाइन में ऐसे कुछ दिखा सकते हूँ ठीके नेक्स्ट अगर आपको यह पॉइंट को एडिट करना है तो आप यहापे क्यालो नीचे देखो एडिट अंकर पॉइंट ले लिया मैंने यह जो लाइन है उसको सिलेक करना यहाप एक पॉइंट सा जाएगा पॉइंट को अगर मैं यहां पे जाके मूव करती हूँ यह पॉइंट के मैंने क्या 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 रेक्टेंगल का जो मीड़ पॉइंट है वहां पे मूव कर दिया अभी मैं मूव टूल ले रही हूँ और इधर से इसको रोटेट करके ऐसे मूव कर दिया मैंने तो देखो एडि को स्ट्रेट लाइन ले लिया तो इधर से मैं लाइन दॉर लिया थाय इसको इदिट कर सकते हो फिर दो ही एडिट पॉइंगर पॉइंट टूल लेलो और इसको एडिट कर लो कीकि राउंड में ऐगा तो यह पर राइट राउंड राउंड दिखा रहा है यह नौमल लाइन दिखेगा उसमें कुछ राउंड कर्व क्रेट नहीं यह लोगे तो उसमें round corner click add हो जाएगा इसको भी आपको क्या करना है परस्ट क्लिक आपे ले लिया, second click क्लिक आपे कर लिया अगेन इसको edit करना रहेगा तो आप यह आपे क्या करो, edit anchor ले लो आपे double click करोगे तो यह points आजाएगा, point को आपे जाके move करोगे, जहापे भी move करते हो तो क्या हो जाएगा यह line उधर आजाएगा move tool लेने के बाद ही, यह move होता है तो आप यहापे click करोगे, sponge यहापे चाहिए तो यहापे दीख रहे हैं और नहीं दीख रहे हैं तो आपके आपके पस कुछ दूसरा object रहेगा तभी भी आप दिखा सकते हो, clear समझा सबको next, देखो यहापे क्या आडा है यह लोग ने देखा भी यहापे आडा है blend, तो blend का use क्या है समझे कर मैं यहापे एक rectangle create करती हूँ again और इसको मैंने color fill कर लिया और इसमें मैंने अभी 2 object चाहिए आपको blend create करोगे ना कभी भी आप तो दो object होना चाहिए यहापे इसका भी मैं फिर से duplicate कर जी और यहापे side में उसको move कर देती हूँ और यहापे मैंने ले लिया blend, तो ब्लें लेने के बाद आपके पास जो भी 1st object रहाएगा उसको select करना है यहापे आपके पास जो दूसरो object रहाएगा उधर उसको drag करना है यहाँ पर मेनू बर्स में जाओगे तो एफेक्स दिखेगा उसमें जाओगे तो इसमें blend option आजाता है तो यहाँ पर blend का जो property से open हो जाता है यहाँ पर देखो क्या option आ रहा है? blend object मतलब अगर आप blend करते हो तो दो object है दोनों में आपको कितना चाहिए blend कितना object में होना चाहिए तो 20 लेना है आपको जितना भी object चाहिए आप एप एड कर सकते हो minus करना ना रहेगा तो आप minus कर सकते हो कितना आप यहां पर रखोगे 9 रखोगे तो यहां पर आपको 9 अबजेक्ट ही दिखेगा clockwise दिखो यहां पर यहां पर डायरेक्शन है बेंट का वह कितने में होना चाहिए तो 45 अंगल डाल दिया मैंने यहां फिर मुझे अंगल नहीं चाहिए तो 0 रख आपको अंगल चाहिए जो भी चाहिए वो डाल सकते है इसमें क्या के दिख्ञा है clockwise चाहिए डायरेक्ट डेंट चाहिए clockwise रखा तो clockwise दिखेगा और counter clockwise रखा तो counter clockwise दिखेगा वह यह option आपको यहां पर भी मिलता है जो हम लोगने अभी effects में जाके blend का properties on किया है उसमें भी आपको वह option दिख रहा है कितना object चाहिए ब्लेंड में एंगल कितना रखना है और यहां पर oscillator में क्या होता है इधर से समय चाहिए थोड़ा change करते हो इसका amount को apply करते हो तो इधर देखो वह color थोड़ा ज्यादा spread हो रहा है तो यहां पर sky color दिख रहे है फिर ऐसे blue color दिख रहे है जितना color change हो वह सिब आप amount change करते हो ना तो यहां पर color कैसे change हो रहे है अब इसमें क्या हो गया, sky color यहां पर ज्यादा आ रहा है फिर यहां पर color दूसरा apply हो रहा है और अगर मैं यहां पर थोड़ा midpoint में रखती हूँ यह जो line दिख रहा है midpoint पर रखो के तो properly आपको color fill दिखेगा और अलग-अलग color में इस पर भी नीचे option है direct blend clockwise और counter clockwise रिसेट करना रहेगा तो आप यहां पर reset के उपर क्लिक कर देना अब अब कुछ भी आप यहां पर changes कर रहे हूँ आपको नहीं चाहिए तो आप उसको reset कर सकते हो तो आपके नेक्स्ट क्या रहा है देखो contour contour का यूज़ का है फिर समय एक rectangle ले लेती हूँ आपर उसको color fill कर लिया और यहां पर मैंने लिया है contour और contour में क्या क्या मैंने फ़री यह object को select किया और ऐसे उसको अंदर के तरफ चाहिए बाहर के तरफ चाहिए वैसे आप माउस सिर्फ मूफ कर देना contour में आपको object कितना रखना है contour का step जो है वह कितना रखना है आपको step डाल सकते हो यहां पर जो distance है मतला भी आपए देखो इदर से थोड़ा distance देखना है फिर यहां पर पर distance लीट रहना है तक को यह दोनों के बीच में कितना distance रखना है आप यहां-पर distance भी डाल सकते हो यहां पर जो contour ही तो और क्या रखना है आपको राउंड में चाहिए राउंड नहीं चीए तो इस फ्यूस्ट औप्सट उप्शन क्लिक करना और चांफर होके चाहिए तक यहां पर वेंबेल तो आप यही option को ट्राइ करके देख सकते हो normal corner में चाहिए तो आप डाल सकते हो यहां पर दिखो यहां पर ना उसका thickness दिख रहा है तो थिकनेस को color के देना है आप यहां पर colors change कर सकते हो और यहां पर fill color के रखना है तो आप फिल कलर को change कर सकते हो वह option आपको यहां पर भी मिल जाएगा इधर भी देखो two center में दिया है inside contour और outside contour तो यह भी आप use करके देख सकते हो और यह सब option आपको again effects में जाएंगे तो contour करके option आजाता है इधर से भी आप change कर सकते हो same जो हम लोग ने modify किया है आप इधर से भी कर सकते हैं इधर किया तो इधर से दोनों में से किदर भी आप कर सकते हैं इसको changes clear है next आड़ा है distort distort में क्या होता है फिर से मैं एक object create कर लेती है और इसमें मैंने लिया दिस्टो यह न शेप चेंज करता है मतलब यह rectangle रहना तो इसका shape को change कर लेगा अब यह corner में जो points दिया है ना point को select कर लेगे तो इसमें वह shape को change कर लेता है या फिर आपके पर सको circle रहेगा तो उसके उपर भी आप try करके देख सकते हैं सिर्फ आपको यह point select करके उसको modify करना है नेक्स्ट रहा है drop shadow so अगर मेरे पर कुछ object रहेगा या फिर कुछ images रहेगा उसके उपर आपको shadow create करना है तो आप यहापे drop shadow का use कर सकते हो यहापे मैंने ले लिया drop shadow और यहापे click कर कि मुझे shadow कौन से side में चाहिए अब वैसे mouse सिर्फ move कर देना shadow उस side में आ जाएगा उसका properties change करना है तो यहापे आपको shadow कहापे चाहिए flat top right, flat bottom right या फिर मुझे यहापे top left side में चाहिए तो जो भी हम लोगों को चाहिए perspective top right चाहिए perspective view में रख सकते हैं इधर से आप उसका थोड़ा को stretch करके दिखाना रहेगा श्रावर तो अभी इधर से stretch कर सकते हैं okay यहापे क्या आपको यहापे क्या आरा है first option drop shadow angle आपको angle कितना रखना है इसका तो यहाप आप अगल change कर सकते हो यहापे transparency मतलब opacity कितना रखना है shadow का opacity का opacity कम जदा कर सकते हैं वह depend है opacity मतलब sun का direction जैसे change होता है और sun जैसे हम लोगों को जादा दिखता है मतलब afternoon के time पर थोड़ा जादा दिखता है तो उस time पर shadow थोड़ा जादा है दिखेगा आपको opacity थोड़ा जादा दिखेगा आपको तो time की सबस्क्राइब कर सकते हैं अदिखेगा जड़ा थे सबस्क्राइफ और जादाे ऐसी कि अधाक है युचान की मतलब स्टेवाे ठीफ दोच रीखाना दिखता है तो लिग तको प需 धादाव प्रिंपेश होता है color उसे agree तो जादा मि teżखिए लेकिन सब्स्राइब लेकिन सब्स्राइब तो नहीं स्ट्रेज हो कि इतना दीखना चाहिए चाहए चाहिए चाहलो तो आप स्ट्रेज कर सकते हो यहाँ पे जैसे हम लोग फोटोशॉप में ब्लेंडिं ऑप्शन देख रहे मालगा था ता मल्टीपल रखना रहेंगा लुए है बिख़ी के अफ धना कशणा देचाहिं और ही, टाईपर दिखेगा. तायपर टैप्स दीखेगा लुए जा माल հह्ना करता है की Якए कर लका क्ट सब्दीन है आप देना रिक्ट है. खिल दिखेगा. फ़ेड बीश इसन दू hen महीं has the solder when the developers but the एक पॉइंट ले लिया यहां पे फिरसे देखो पॉइंट डिखा है तो आप यह पॉइंट को से लेकर कर सकते हैं और एफेक्स में हर एक चीजज का उप्षण मिलेगा आपको देखो एंवलफ का उप्षण दिया है इसमें तरी ताइप साजायेगा मतलब आपको यहां पर भी मिलताए वह तो एंवलफ जाए बीने में इसमें दूले डेलो में जाहिए तो और ऐसेमें आपको देखेगा है एड कर मोट करना नायगा तो डबल फिलीक करके karenा धो एड करना रहाएंगा तो यहापी अपने कैया जाएगा पुछ भी कर सकते हो पुछ में एडीटिंग करना लाएगा तो इड़रसे भी certain सब्सेलड लाइमा चाहिए शिंगल तो आर्क में चाहिए तो आर्क अप्लाई करके देखो तो सिब आपको मुछ ऑबजिक रहाएगा उसको आपको थोड़ा एडिटिंग करके दिखाना रहाएगा तो ऐसे आप एंवलप ले लो या फिर इधर से आप डिस्टोड का उप्शन यूज कर सकते हैं एड प्रिसेट में चाहेंगे न इसमें भी आ जाते हैं मतला मुझे पॉलीगोन है यह पॉलीगोन ने जाने के बाद मुझे करना है यह पॉइंट को थोड़ा एडिट करना है एडिट कर सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है एक्स्टूड का तो अगर आपके पस कुछ ऑबजेक्ट राएगा उसको आपको एक्स्टूड करके दिखाना राएगा तो वह इंडरिक्ली एक्स्टूड हो जाता है तो यहापे मैं हैरलाइन रखते हैं और यहापे मैंने ले लिया कि अधर साइड में चाहिए आपको एक्स्टूड एफेक्ट तो उधर आपको इसे माउस को मूप करना है तो वह एक्स्टूड हो के दिखेगा आपको एक्स्टूड करने के बाद यहापे option में क्या दिखाया है कितना डेफ्थ रखना है आपको अबजेक्क का तो यहापे अबजेक्ट का अपशन आपको एक्स्टूड करते हो और यहापे अपलाई करते हैं तो वह अपलाई हो जाएगा फिरसे अगर मुझे अबजेक्क को एडिट करना राएगा समझ लो मैं इसको ख्लोज कर देती हूँ और मुझे ऐसे लग रहा है कि एक्स्टूड प्रापर ह हुआ नहीं है तो मुझे फिरसे इसको एडिट करना है अगेन आपको एडफेक्ट में जाके एक्स्टूड में जाना है और इसको क्या करना है इंदर से मैं एडिट कर देती हूँ अपलाई करती हूँ, अपलाई हो गया, फिर से एडिट करना है तो एडिट के उपर क्लिक करोगे तो यह option फिर सान हो जाएगा ऐसे एक्स्टूड रोटेशन आपको लग रहा है यह अप्जिक्त फोड़ा रोटेट करके दिखाना हो तो आप यह अपर रोटेट करसकते हो, एडिट करना है फिर से एडित में क्लिक करना इस पर एडिट हो चाएगा लाइट एफेक्स दिखाना रहेगा तो यहाँ पर लाइट से एफेक्स में चाहो यहाँ पर देखो लाइट स्विच वान टू ऐसे 3 वह बहुसरा ओक्षन दिया है आपको कौन सा वाला लाइट चाहिए आप इदर से लाइट लेके अपलाई करोगे तो वह लाइट एफेक्स इंटेंसिटी कितना रखना है लाइट का इंटेंसिटी कितना रखना है लाइट का इंटेंसिटी भी चेंज कर सकते हो लाइट टू लेके दिखाते हूं इसमें इंटेंसिटी थोड़ा कम रख दिया मैंने अपलाई किया यह साइड में दिख रहा है भी लाइट से इंटें तो light 3 अप्लाइब जायगा है इन्डेरिक उसमें applyt ka colors अगर चेंज नहीं कर सकते हो वह उदर जो light दिया है वह यह अप्लाइ करना पड़ेगा आपको extrude color, light use करना, उसटेया कि अप्लाइब करना, उस ते आपको किया चुछ मत करना यहां पर edit में जाते हैं use object fill तो पहले जो हम लोग ने color रखा तब वह दिख रहा है solid color में जाएंगे तो यहां पर अलग-अलग color fill कर सकते हैं apply करेंगे तब वह color fill हो जाएगा और यहां पर share चाहिए तो from और to यहां पर देखो मैं तो yellow color रखना है और उसका angle कितना रखना अब इधर से भी change करो या फिर यह जो point है point को click करते हो तो भी यहां पर change हो जाएगा और उसको angle क्या दे रहा है तो अब angle भी change कर सकते हो apply करना अभी देखो यहां पर यह मेरा object है इधर से इतना object था उसके नीचे जो extra आपको दिख रहा है और उसका angle क्या रखना है वो angle आपको दिख रहा है ठीक है इतना try करके देखो आपको समझ में आएगा आप कौन सा भी object लोगे तो उसको extrude करके दिखा सकते है but यह object नहीं रोटेट नहीं होता है आपको ऐसे ही दिखेगा यह side से ही दिखेगा extrude effect नेक्स्ट क्या रहा है transparency तो अगर मेरे पस कौन सा भी object रहाएगा like लोग last assignment उसमें देखे थे transparency हम लोग apply कर रहे था कौन सा भी object में आप transparency effect apply कर सकते हो तो मैं इसका border को learn किया और इसमें मैंने ले लिया transparency इसका transparency में यह center से दिखाना है सेंटर रखा तो उसका लगलग types आ जाएगा पून रखना है uniform रखना है तो फूरा अब सब जगर पर सेम आ जाएगा transparency effect transparency मतलब देखो हम लोग जो windows देखते है वह भी transparent रहता है मतलब अगर आप अंदर रहोगे तो बार से आपको सब कुछ दिखता है उसको बोलते transparent यहां पर हम लोग वही चीज़ अपलाए कर रहे है linear लेना रहेगा linear ले सकते हैं इधर से उसको changes भी कर सकते हो आपको कितना transparency दिखाना है किधर तक दिखाना है रेडियल दिखाना रहेगा तो रेडियल ले लो तो circular टैप में दिखता है तो अलग-अलग सब का effect आप एक बार try करके देखना और इसमें भी normal रखना रहेगा saturation रखना रहेगा इधर multiple रखती हूं तो multiple में आजाएगा फिर यहां पर transparency midpoint यह midpoint आपको कहां पर चाहिए exactly लेड़ित माँ